हेलो क्लास फोर्थ, तोड़े वी विल कंटिन्यू आर चैप्टर दे अन्वायमेंट, चैप्टर थर्टीन, तो देखिए, लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा, वोड इस अन्वायमेंट और किस तरीके से हिुमेन अक्टिविटी से हम अपने अन्वायमेंट को द्यंद पढ़ेंगे, वाटर पॉल्यूशन, सो लेट स्टार्ट, अबाउट टू थर्ड ऑफ अर्थ सर्फेस इस कवर्ड विद वाटर, बट मोस्ट ऑफ इस सॉल्टी, तो देखिए, हमारा जो अर्थ सर्फेस है, उस पर लगभग तू थर्ड जो इसका अर्थ सर्फेस है, वो व पॉल्टी है, नमकीन है, खारी है, जिसको हम अपने कंज्यूम करने के लिए यूज नहीं कर सकते हैं, हम लोग उसको फार्मिंग के लिए भी यूज नहीं कर सकते हैं, यानि कि वो हमारे लिए यूजलेस है, अबाउट 3% इस फ्रेश वाटर और इस टोटल जो हमारा इस फ्रेश वाटर को पीने के लिए काम में ले सकते हैं, हम लोग अपनी कुछ ऐसी गंदी हरकतों से यह जो आवेलेबल हमारे पास 3% भी जो फ्रेश वाटर है, उसको हम क्या कर देते हैं, गंदा कर देते हैं, पॉल्यूट कर देते हैं, So the contamination of water bodies is called water pollution, तो यह जो water bodies हैं, उनके अंदर जो यह प्रदूशन या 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 यह जो water bodies जो गंदी हो रही हैं, contaminate हो रही हैं, उसी को हम बोलते हैं, water pollution, So let us find out how we have polluted the water, तो चलिए देखते हैं, कैसे हम इस water को, कैसे हमारी जो यह human activities, कौन कौन सी ऐसी human activities है, जो इस water bodies को गंदा करती हैं, तो देखे, causes of water pollution क्या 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 कारण हैं, क्या क्या causes हैं, यहाँ पर आप picture आपको यहाँ पर दिख रही हैं, इस picture से आपको अच्छे से clear हो जाएगा कि water pollution देखिए कैसे कैसे होता है, यहाँ पर आपको factories दिखाई दे रही हैं, उस factories का जो sea waste का जो water है, वो जाकर कि water bodies में मिल रहा है, उसके अलावा आप second picture में देख सकते हैं, कि किस तरीके से हम लोग जो है, वो water bodies के अंदर, अपना जो waste होता है, जो garbage होता है, उसको हम यहाँ पर dispose कर देते हैं, इससे भी water bodies जो है, वो गंदी हो जाती हैं, है न, तो देखिए, क्या-क्या causes यहाँ पर दिये हुए हैं, given below are some human activities that are responsible for polluting water bodies, such as river, lakes, and ponds, तो देखिए, किस तरीके से human activities गंदा कर रही हैं, इसको throwing garbage into ponds, lakes, and rivers, हम लोग जो अपना घर का, या फैक्टरीज का, जो भी कचरा होता है, उसको हम लेकर के क्या करते हैं, ponds में, lakes में, rivers में, डाल देते हैं, इसे water bodies, जो है, वो क्या हो जाती है, contaminate हो जाती है, गंदी हो जाती है, releasing untreated industrial and domestic seaways directly into water bodies, इसके अलावा, जो फैक्टरीज से गंदा पानी निकलता है, जो seaways का, पानी, domestic seaways यानि नालियों का, जो गंदा पानी निकलता है, उसको हम बिना उसको clear किये हुए, साफ किये हुए, उसको water bodies में छोड़ देते हैं, जिसकी वेज़े से क्या होता है, वो water bodies pollute हो जाती हैं, गंदी हो जाती हैं, इसके अलावा taking bath, washing clothes and cleaning cattle in ponds and rivers, इसके अलावा आपने देखा होगा, कई बार आप अगर गाओं में जाते होंगे, तो लोग जो हैं, ये water bodies में, यानि की rivers में, lakes में, ponds में, उसके पानी को नहाने के लिए भी उसकरते हैं, तो हम लोग जैसे नहाते हैं, वहाँ पर तो shampoo, soaps, उसके अंदर chemicals होते हैं, वो क्या होते हैं, उसको पानी को गंदा कर देते हैं, इसके अलावा हम अपने कपड़े भी वहाँ धोना start कर देते हैं, जिसके chemicals होते हैं, वो पानी में मिल जाते हैं, इसके अलावा गाओं में ल नहीं कर सकते हैं नेक्स्ट है water from agricultural land flowing into water bodies इसके अलावा जो agricultural lands जो होती है उनका जो water होता है वो भी जाकर के water bodies में मिल जाता है क्योंकि हम अपनी farming में बहुत सारे pesticides का बहुत सारे manure जो है उनका use करते हैं उसमें बहुत सारे chemicals होते हैं तो यह पानी जाकर के जब इन water bodies में मिल जाता है तो वो उसको क्या कर देता है गंदा कर देता है इसके अलावा देखिए यह तो होके हमारे क्या-क्या causes हैं जिसकी वज़े से हम अपने जो हमारे पास fresh available water है उसको हम गंदा कर देते हैं अब क्या-क्या effect होते हैं इस polluted water के effect of polluted water many harmful germs and insects grow in polluted water तो हमें यह तो पता है आपने देखा भी होगा आपने घर के आसपास जहां भी गंदा पानी जमा हो जाता है वहाँ पर आप देखते हो डिफ्रेंट टाइप्स के insects जो है वो grow होने शुरू हो जाते हैं वहाँ पर आप mosquitoes देखते हो house flies देखते हो है न तो germs जो है वहाँ पर insects जो है वो पैदा होने start हो जाते हैं जिसकी वसे बहुत सारी बिमारिया जो है वो पैदा होती है like diseases such as jointis, diarrhea and typhide are caused by drinking polluted water और जब हम ये गंदा पानी जो है उसको use करते हैं पीने के लिए use करते हैं तो इससे बहुत सारी बिमारिया जैसे की jointis हो गया, diarrhea हो गया, typhide हो गया इस type की बिमारिया जो है वो होती है polluted water also kill aquatic animals and plants इसके अलावा जो ये polluted water होता है वो aquatic यानि की जो पानी में रहने वाले जो animals हैं पानी में रहने वाले जो plants हैं उसको भी काफी ज़्यादा प्रभावित करता है और काफी सारे animals जो है वो से मर भी जाते हैं अब steps कैसे हम इसको दूर कर सकते हैं जो हमारी problems है उसको हम कैसे short out कर सकते हैं कैसे reduce कर सकते हैं water pollution को तो देखे steps to reduce water pollution always use waste wind to dispose of garbage जैसे कि हम नदियों में और तालाबों में जो अपना घर का जो भी waste होता है उसको हम तालाबों में डाल देते हैं उसकी जगे पर हमें क्या करना चाहिए हमें waste bins यानि कि dust bins जो है वो अपने घर में use करनी चाहिए खचड़ा डालने के लिए ना कि हम उसे इधर उधर फैंक दें ताकि उसको आप manure उसे बना सकते हो organic manure जो है उससे बनाया जा सकता है जिसको हम plants में use कर सकते हैं नेक्स्ट हम क्या कर सकते हैं never throw garbage in and around water bodies हमें कभी भी जो हमारा घर का जो waste जो garbage जो है उसको हमें water bodies के आज पास या water bodies के अंदर कभी भी फैंकना नहीं चाहिए do not throw oil medicines and chemicals down the drain हमें ये सारी चीज़ें जो हैं वो नालियों में नहीं फैंकनी चाहिए क्योंकि ये जाकर के water bodies में mix हो जाती है do not overuse fertilizers and pesticides इसके अलावा हमें अपने खेतों में बहुत जादा fertilizers और pesticides का use भी नहीं करना चाहिए हमें organic manure को use करना चाहिए use organic manure instead and next हम कर सकते हैं sea waste waste should be treated before it is released into the water bodies तो हम अपनी जो sea waste यानि की जो नालिया है उसमें जो गंदा पानी जाता है उसको water bodies में mix होने इसे पहले हमें चाहिए कि हम उसको machines के through उसको clear कर लें उसके बाद ही उसे जाकर के water bodies में mix हो उसे पहले वो mix ना हो next हम कर सकते हैं कि हम save कर सकते हैं water को क्योंकि हमें पता है कि water जो है वो बहुत जादा precious है इसकी इतनी जादा importance है तो हम इसको किस तरीके से बचा सकते हैं water is precious it is essential for the survival of all life देखे water बहुत जादा precious है और सभी के जितने भी human being है जितने भी living being है उनके life के लिए survival के लिए बहुत जादा important है ये तो हम सब को पता है हम बेना पानी के बिल्कुल भी जिन्दा रह सकते हैं क्या नहीं रह सकते हैं ना so we must not waste it हमें इसको बिल्कुल भी waste नहीं करना चाहिए we may take the following steps to conserve water तो देखे हम कुछ इस तरीके से कुछ following यहाँ पर जो steps दी हुए है इनको follow करते हुए हम इसको conserve कर सकते हैं इसको हम बचा सकते हैं तो क्या क्या steps हम follow कर सकते हैं guide leaking taps and pipes fixed तो हमारे अगर कोई taps यानि की नल जो है वो leak कर रहे हैं कोई pipe में leakage है तो हम उसको उसको पूरी तरह से हमें ठीक कराना चाहिए उसको ऐसे टपकती हुए नलों को नहीं छोड़ना चाहिए next turn of taps when they are not in use हम कई बार क्या करते हैं ब्रश कर रहे होते हैं या फिर हम face wash कर रहे होते हैं तो जब हमें जरूरत नहीं भी होती है तो tap हमारा continue on रहता है तो हमें tap को साथ की साथ turn off कर देना चाहिए बंद कर देना चाहिए उसको useless चला करके नहीं रखना चाहिए है न avoid showers मतलब कई बार आपने देखा होगा नहाने के लिए बच्चे ज़्याद तर ऐसा करते हैं कि बाथूम में जाते हैं और shower चला करके उसके नीचे खड़े हो जाते हैं जिसे काफी सारा water जो है वो waste होता है तो हम क्या कर सकते हैं use a bucket and a mug to take bath यानि कि हमें नहाने के लिए bucket और mug को use करना चाहिए next हम क्या कर सकते हैं don't use a hose to water plant और wash your car use a bucket तो हम कई बार आपने देखा होगा अपनी कार को धोने के लिए एक बहुत बढ़ा सा तो बढ़ा सा pipe हम जो है यूज करते हैं आपने देखा होगा प्लास्टिक का जो बढ़ा सा चोड़ा जिसका मुह होता है उसको हम use करते हैं कार को wash करने के लिए जिसमें बहुत सारा water जो है हम waste कर देते हैं तो हमें उसकी जगे पर हमें क्या use करना चाहिए हम bucket ले सकते हैं हम बग ले सकते हैं जिसे कि हम कम water waste करते हुए अपनी कार को clean कर सकते हैं है ना उसके अलावा अगर आप plants में भी पानी दे रहे हो उसके use kitchen water for watering plant हमें अगर plants में water देना है plants में पानी लगाना है तो हम जो kitchen का जो हमारा waste water होता है यानि कि जिसको जैसे हम बरतंद होने के लिए या फिर हम अपने घर को clean करने के लिए जो water use करते हैं उसको हम reuse कर सकते हैं अपने पेड़ों को पानी देने के लिए तो यह कुछ steps हैं जिससे हम अपने water को conserve कर सकते हैं बचा सकते हैं इसके अलावा भी अगर आपको लगता है कि कुछ और तरीके हो सकते हैं water को conserve करने के लिए तो आपको क्या करना है यहां पर यह two lines चो दी हुई हैं उसमें आपको इनको लेखना है okay next जो pollution आता है that is soil pollution soil pollution the contamination of soil with harmful substances that may harm us or other living being is called soil pollution soil pollution क्या होता है यानि कि soil का प्रदूशित होना हमारी जो soil है हमारी earth जो surface है उसके उपर जो सबसे first उपर की जो layer होती है जब वो गंदी हो जाती है, प्रदूशित हो जाती है, कांटेमिनेट हो जाती है कैसे? with some harmful substances जब कुछ उसमें harmful substances mix हो जाते हैं तो क्या पैदा होता है? उससे होता है soil pollution देखिए हाँ पर आप देख सकते हैं picture के अंदर यह आपको दिखाए दे रहा है, यह soil के ओपर यह इतना सारा garbage जो है वो पड़ा हुआ है, है ना? next page, causes of soil pollution क्या-क्या कारण है soil pollution के? excessive use of pesticides and fertilizers हम खेतों में जो बहुत ज़्यादा pesticides pesticides क्या होते हैं, हम अपने crops को farmers जो हैं, वो अपनी crops को बचाने के लिए ताकि उसको कीडे ज़्यादा ना हाम पहुचाएं, तो वो क्या करते हैं? उसके ओपर काफी सारे pesticides को हैं, वो डालते हैं इसके अंदर बहुत सारे chemicals होते हैं इसके अलावा crops की growth बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाए उसके लिए fertilizer use किये जाते हैं, जिसमें बहुत सारे chemicals होते हैं, तो यह हमारी soil को क्या कर देते हैं? पॉल्यूट कर देते हैं इसके नावा leakage in seaweed system यानि कि seaweed system नालियां जो होती हैं उसका proper arrangement आपने देखा होगा नहीं होता आपने यहाँ पर भी आप देखते ही हैं कि जो नालियां है वो proper जाकर के बाहर किसी जगह पर नहीं जाती हैं, बलकि वो soil के अंदर उसका जो गंदा पानी है वो अंदर पहुंच जाता है जिसे कि soil जो हमारी क्या हो जाती है? पॉल्यूट हो जाती है इसके अलावा हम करते हैं untreated waste water from industries इंडस्ट्री से जो water निकल के आता है गंदा पानी जो गंदा मलवा होता है उसको बिना उसको purify किये हुए, साफ किये हुए उसको हम water bodies में छोड़ देते हैं जिसकी वज़े से और जो soil है उसके अंदर जो है उसकी गंदे जो chemicals होते हैं जाकर के mix हो जाते हैं अब क्या-क्या effects होते हैं soil pollution के, क्या-क्या प्रभाव पड़ता है इसका effects of soil position तब plant grown in polluted soil may be contaminated तो देखिए जो plant जो इस polluted soil के अंदर जो grow करते हैं पैदा होते हैं तो वो plants जो grow होकर जो बढ़ते हैं वो भी contaminated हो जाते हैं यानि कि प्रदूशित हो जाते हैं इसके अलवा soil pollution can make the land infertile soil pollution जो है वो हमारी land को infertile यानि अनुप जाओ भी बना देता है next contaminants in soil may infiltrate into ground water and pollute it तो जो contaminants जो होते हैं यानि कि ये जो प्रदूशित प्रदार्थ जो होते हैं हांफुल substances जो होते हैं वो हमारे underground water में जाकर के mix हो जाते हैं यानि कि हमारी जो earth surface है उसके अंदर ये चले जाते हैं जिससे कि हमारे underground water को भी ये pollute कर देते हैं गंदा कर देते हैं अब देखें नेक्स्ट है हमारा waste disposal waste disposal क्या होता है what is waste disposal anything that is left over and not used in thrown as waste मतलब जो कुछ भी हमारा बच जाती है चीजें घर में जो कि हमारे use में नहीं होती है हम उसको fact देते हैं तो वो क्या होता है waste होता है and waste can be from our homes, factories and agricultural fields तो ये जो waste होता है ये कहीं से भी हो सकता है हमारे घर में भी हम बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जिसको हम use में हमारे नहीं होती हैं हम उसको dispose of कर देते हैं इसके अलावा factories में भी आपने देखा होगा बहुत सारी चीजें जो है वो waste होती है जिनका कोई use नहीं होता है इसके अलावा agricultural fields में भी फसल जो होती है, crops जो होती है उसको निकालने के बाद बहुत सारा waste जो है वो बच जाता है तो ये सारी चीजें क्या हो जाती है, waste होती है In our daily lives, we generate different form of waste हम अपनी daily life में बहुत सारी different type की waste जो है वो generate करते हैं कैसे कैसे, waste material can be grouped into two types इनको हम, हमारा जो waste material है उसको हम two parts में divide कर सकते हैं एक तो होता है हमारा bio degradable and दूसरे होते हैं non bio degradable तो चलिए अब देखते हैं कि ये bio degradable and non bio degradable waste जो होता क्या है What happened to the following? देखे, यहाँ पर ये जो चीजें आपको दिख रही है इनके साथ आप देखेंगे कि हम क्या करते हैं Newspaper that comes into, in your house everyday हमारे घर में जो newspaper आते हैं, daily हम morning में newspaper लेते हैं उनका हम क्या करते हैं, वो हमारे लिए waste हो जाते हैं पढ़ने के बाद, जब हम daily उसको news को read कर लेते हैं, वो हमारे लिए waste है The glass, mug, plate and cup that big यानि कि जो भी glass, crockery items जो हम use करते हैं, जो की टूट जाते हैं, वो हमारे लिए waste हो जाते हैं fruits and vegetables, peels and seeds, यानि कि जो सबजियों के और fruits के जो छिलके होते हैं या उनके bees जो आप, जैसे आप fruits खाते हैं, तो उसके बाद, ममा सबजियां काटती हैं, उनको छिलती हैं तो अंदर का जो material होता है, उसी की सबजी बनाते हैं, वो सारी बचीवी चीज़े क्या हो जाती हैं, waste हो जाती हैं next, the polythene bag, जिसके अंदर सबजियां हम लोग ले करके आते हैं, जो की नहीं लानी चाहिए and old plastic bottles, कई बार आप market में जाते हो, आपको पानी पीना होता है, तो आप plastic bottles करीते हैं, वो हमारा पानी consume करने के बाद, bottles क्या हो जाती हैं waste हो जाती हैं, तो वो भी हमारे लिए क्या है, waste material है, old toothbrushes, यानि कि जो हम brush use करने के बाद, कुछ 2-3 months के बाद, वो waste हो जाती है empty toothpaste tube, यानि कि जो हम paste use करते हैं, brush करने के लिए, जब वो खाली हो जाती है, तो वो भी waste हो जाती है shampoo bottles, old clothes and shoes, you no longer use, यानि कि बहुत सारे हमारे पुराने कपे होते हैं, shoes होते हैं, जिसको फट जाते हैं, या फिर छोटे हो जाते हैं तो इतना सारा जो items हैं, वो हम daily, अपने day-to-day life में उसको dispose off करते हैं, waste हमारा हो जाता है अब देखे, some of the waste such as fruits and vegetables, peel, decay quickly and mix with soil आप देखते होंगे कि जो हम fruits और vegetables जो छीलते हैं, उनके जो छीलके होते हैं, वो बहुत जल्दी ही decay, यानि कि सर जाते हैं और बहुत जल्दी soil में जाकर के mix हो जाते हैं So, such waste and decay naturally is called biodegradable waste और इस तरीके की चीज़ें जो जल्दी ही decay हो जाती हैं, set जाती हैं और जाकर के naturally वो soil के अंदर mix हो जाती हैं, उन items को हम बोलते हैं, biodegradable waste And the leftover food parts of plants, pencils, shavings and animals and human faces are example of biodegradable waste यानि कि ये कुछ example हैं जो आप देखते हैं कि जल्दी ही जो हैं वो खराब हो करके, सर करके और soil के अंदर mix हो जाते हैं, तो इनको हम बोलते हैं, biodegradable waste इसके अलावा, some waste does not decay naturally कुछ waste ऐसे होते हैं, जो खुद काफी लंबे टाइम तक कभी भी खराब नहीं होते हैं, सरते नहीं हैं, डिके नहीं होते हैं इवें आफ्टर हंड्रेड और थाउजंड सॉफ यह यानि कि सैकडों, हजारों, सालों तक भी वो as it is ही बने रहते हैं, वो बिल्कुल भी उनकी condition कोई नहीं होते हैं, वो खराब नहीं होते हैं, जाकर कि सॉइल में मिक्स नहीं होते हैं, उनको हम बोलते हैं, नान बायो डिकेड़ेड़ वेस्ट, ओके आप इस तरीके की रेगुलर यूज में बहुत सारी चीज़ें देखते हो, देखें यहां पर आपने देखा प्लास्टिक, आप देखोगी प्लास्टिक, पॉलिथिन्स, या फिर आप जो भी बॉटल हम पानी पीते हैं, उस जो बॉटल बच जाती हैं, उसको आप काफी ल निकालोगे तो आप देखोगी कि वो बॉटल जो है, आपको काफी लंबे टाइम बाद भी एज टीज ही वापस मिलेगी, यानि कि वो उसके अंदर सॉयल के अंदर मिक्स आपको नहीं होगी, वो जैसी आप डालोगे वैसी ही वो निकल करके बाहर आएगी, आप ग्लास जो पर एक एक्टिविटी दी हुई है, पुट सम किचन वेस्ट, सच इस वेजिटिबल, पील्स और डैड लीव्स इन पॉलिथिन बैग, आपको कुछ किचन का वेस्ट, माटीरियल जो है वो लेना है, जैसे कि सबजियों के छिलके हो गए, या फिर कुछ डैड लीव्स हो प्लास, प्लास्टिक, एंड मैटल, अनदर बैग, और एक और बैग लेना है, उसके अंदर आपको कुछ ग्लास के पीसे, कुछ प्लास्टिक के पीसे और कुछ मैटल जो है वो डालना है, अब आपको क्या करना है, दोनों पॉलिथिन को पांद करके आपको साइड में रख बिसके बादा आप क्या देखोगे, you will notice that biodegradable waste start to decay, जो biodegradable waste जो है वो धीरे दीरे करके सड़ना स्टार्ट हो जाएगा, and whereas non-biodegradable waste remains the same, जो दूसरी जिसमें आपने glasses, plastic और metals, जो दूसरे packet में रखे हुए हैं, वो पिल्कुल भी सड़ेंगे नहीं, वो as it is बने रहेंगे, जो हम रिसाइकल कर सकते हैं और उसे हम बहुत अच्छा सा खाद ट्यार कर सकते हैं जिसको हम अपने प्लांट में यूज कर सकते हैं waste is collected in compost pit, हम एक compost pit बना सकते हैं, उसके अंदर हम ये सारा जो हमारा घर का kitchen का जो waste होता है, यानि कि सबजियों के छिलके हो गए, foods के जो छिलके हो गए, उन सब को हम इखटा करके उस compost pit के अंदर डाल सकते हैं and it decays within 45 days to 90 days, यानि कि ये 45 days से लेकर 90 days तक का process होता है, जिसमें कि उनके सढने का process चलता रहता है and forms manure, और एक बहुत ही अच्छा जो है organic manure जो है इसे ready हो जाता है, जो हमारे plants के लिए बहुत ज़्यादा plants की growth के लिए helpful होता है और इसमें कोई chemicals नहीं होते, so manure is added to soil and plants grow well in the soil, और manure को हम soil में add कर सकते हैं, जिसे plants रो हैं वो हमारे काफी अच्छे से grow कर सकते हैं, non-biodegradable waste can also be recycled, इसके अलावा जो non-biodegradable waste है, वो भी recycled किया जा सकता है, कैसे? For example, discarded plastic objects, जैसे की काफी सारी जो bottles हो जाती है, plastic bottles हो जाती है, plastic bags हो जाते हैं, उनको भी क्या किया जा सकता है? Are recycled to make new objects, such as buckets, mugs and toys, उनको हम दोबारा से recycled करके नए objects बनाने के लिए use कर सकते हैं, यानि कि जो चीज़ें टूट चुकी हैं, खराब हो चुकी हैं, उसको recycle करके हम buckets बना सकते हैं, हम उनसे mug, toys और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं, उनको दूसरी चीज़ें बनाने में use मिला सकते हैं, similarly, broken और discarded glass objects are recycled to make new glass objects, इसके अलबर जो glass objects जो हमारे crockeri items जो हैं, वो जो तूट जाते हैं, उनको हम वापस से recycle करके glass के ही new items, objects जो हैं, वो हम बना सकते हैं, अब आता है, how can we save the environment, हम अपने environment को कैसे save प्रक सकते हैं, किस तरीके से हम बचा सकते हैं, as non-biodegradable waste does not decompose naturally, it poses a threat to the environment, तो यह जो non-biodegradable waste है, क्योंकि हमें पता है कि naturally यह decompose नहीं होता, तो यह हमारी environment के लिए बहुत बड़ा खत्रा है, so we can save the environment from the harmful effects of non-biodegradable waste by following the 3R rules, यह 3R rules क्या हैं, हम इन 3R rules को follow करके हम अपने environment को harmful effects से बचा सकते हैं, यह 3Rs क्या हैं, reduce, reuse and recycle, है ना, तो देखे, कैसे हम इन 3Rs का rules को follow कर सकते हैं, सबसे पहले आता है, reduce, reduce यानि कि वो items जो हमें पता है कि non-biodegradable हैं, यानि naturally decay नहीं होंगे, decompose नहीं होंगे, उनको हमको, उनको यूज को reduce कर देना चाहिए, So, minimize the use of disposal items, for example, use clothes, hand towel and handkerchiefs instead of tissue paper, यानि कि आपने देखा होगा कहीं भी आप जाते हो, malls में जाते हो, या फिर restaurant में जाते हो, या फिर hotels में जाते हो, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, tissue paper, खाना खाने के बाद हम tissue paper यूज करते हैं, उसकी जगे पर हम क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं, उसको यूज कर सकते हैं, next, purchase and consume only necessary things, यानि कि हमें सिर्फ वही चीजें purchase करनी चीएं, जो हमारे लिए बहुत ज्यादा necessary हो, बहुत ज्यादा जरूरी हो, useless जो चीजें हैं, वो हमें consume नहीं करनी चीए, like polythene bags, उसको हम बिल्कुल use करना छोड़ सकते हैं, जिसका हमारे लिए कोई ज्यादा बहुत ज्यादा importance नहीं है, next हम कर सकते हैं, reuse, यानि कि किसी भी इस टाइप के item को हम बार बार use कर लें, कैसे, find new ways to use old things, पुरानी चीजों को दोबारा से use करने के कुछ नए तरीके हम अपना सकते हैं, कैसे, for example, old text books can be given to the library, हमारी जो जैसे आप माल लीजे की 7th class में हैं, और 7th class में जो आपने books पढ़ ली, naturally आपकी next class में वो books काम नहीं आएंगी, तो हम क्या कर सकते हैं, या तो हम उसको किसी needy, जो student है, उसको हम उसे दे सकते हैं, या फिर हम किसी library में उसको gift कर सकते हैं, तो वहाँ पर as a resource वो रखी रहेगी, जो जिस किसी भी बच्चे को use करना होगा, तो वो उसको use कर सकता है, next हम क्या कर सकते हैं, old toys and clothes can be given to orphanage, orphanage or charity organization, तो इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, जो भी हमारे पुराने खिलोने हैं, हमारे कपड़े हैं, पुराने कपड़े हैं, उनको हम अनाथा अश्रम में या फिर किसी charity organizations में हम उसको दान दे सकते हैं, ताकि वहाँ पर जो नीडी बच्चे हैं, चिल्डरन हैं, उनके वो use में आ सकते हैं, यानि कि जो कपड़े हमारे यूज में नहीं हैं, जिनको अब हमें यूज नहीं करना बिल्कुल बेस्ट हो चुके हैं, उनको हम क्या कर सकते हैं, हम उनको पॉच्चा बनाने के लिए या फिर घर की dusting के लिए उसको हम use कर सकते हैं, इसके अलावा हम उनसे कपड़े के जो handbag होते हैं, वो बनाने के लिए हम use में ला सकते हैं, लाइक मान लिजे हमें सबजी लेने के लिए जाना है, तो हम वहाँ polythine bags ना लें, हम अपने handbags जो हैं वो लेकर के जा सकते हैं, जो हम इन waste जो हमारे clothes हैं उनसे बना सकते हैं, इसके अलावा जो door mats होते हैं, यानि कि घर के आगे हम pair पहुँचने के लिए जो door mats use करते हैं, वो भी हम इन पुराने कपड़ों से seal करके उनको बना सकते हैं, तो इस तरीके से हम waste जो हमारे items हैं, उनको reuse कर सकते हैं, नेक्स हम कर सकते हैं, recycle, recycle जैसे अब हमने थोड़ी दिर पहले ही पढ़ा, some of the things that cannot be reuse can be recycled, अब कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, जिसको हम reuse नहीं कर सकते, जिसका कोई और use नहीं है, like plastic bottles हो गई, जैसे हमारे कुछ प्रॉकरी cups, plates जो तूट जाते हैं, उनको हम किसी और use में न जैसे सकते हैं, अब हम इनको recycle कैसे कर सकते हैं, old newspapers can be given to the scrap dealer, scrap dealer को हम उसको जो हमारे पुराने जो newspaper है, old newspaper जो हम scrap dealer को दे सकते हैं, वहाँ पर ये किया क्या जाता है, इसका, the scrap dealer give all the collected papers to a paper mill जो scrap dealer होता है वो हमारे सारे जो newspaper होते हैं उनको collect करता है और जाकर के paper mill में देता है जहाँ पर की where it is recycled to make lower grade paper वहाँ पर उनसे दोबारा से थोड़े से lower grade के papers जो हैं वो बना लिये जाते हैं जिनको हम वापस से use में ला सकते हैं नेक्स हम कर सकते हैं non-biodegradable things such as broken glass और metal container can be recycled to make new things तो जो भी non-biodegradable चीज़े हैं जैसे की हमारे broken glass हो गए टूटे हुए glass हो गए या metal का कोई container हो गया जो टूट गया खराब हो गया उसको हम recycle करके उसी metal में या उसी glass में दूसरी नई चीज़ें जो है वो बना सकते हैं अब देखिए अब आ जाता है और हम अपने environment को neat and clean और अच्छा बनाने के लिए क्या कर सकते हैं हम ज्यादा से ज्यादा plants जो हैं वो लगा सकते हैं Trees are helpful देखिए हमारे environment को बहुत अच्छा बनाने के लिए trees जो है वो हमारे best friend है जो हमारे environment को काफी अच्छा बना सकते हैं देखिए trees are our best friend trees जो है वो हमारे best friend है and they are useful to us in many ways यह हमारे लिए बहुत ज्यादा useful है कई सारी चीजों के लिए their roots hold the soil firmly and prevent it from getting washed away by rain and flood तो हम देखो हमने geography में भी पढ़ा हमारी जो trees है trees की जो roots होती है वो soil को soil की जो उपर वाली जो layer होती है उसको hold करने में बहुत ज़ादा help करते हैं जिससे कि जब बहुत ज़ादा बारिश हो या बहुत तेज हवाएं चले तो यह जो soil की upper layer है वो एक जगे से दूसरी जगे ना चली जए तो plants जो है वो इसके लिए काफी help करते हैं So they clean the air and release oxygen that we breathe in हमें पता है कि यह जो plants होते हैं यह air को clean करते हैं purify करते हैं और यह oxygen release करते हैं जिसको हम breathe in करते हैं हम सांस लेते हैं If we really care for the environment we should save the forest and trees अगर हमें सच मुच में अपने environment को care करनी हैं उसको अच्छे से रखना है तो हमें ज्यादा स्यादा trees जो है वो लगाने चाहिए forest को बचाना चाहिए How to save our trees अब हम अपने trees को कैसे बचा सकते हैं We should not cut trees हमें trees को बिलकुल भी cut नहीं करना चाहिए If we have to cut them for any reason we should plant more trees than we cut अगर हमें किसी भी reason से अपने trees को plants को cut करना भी पढ़ रहा है काटना पढ़ रहा है क्यूंकि आपको पता है कि हमारे बहुत सारे चीजें जो हैं ऐसी होती हैं जिसके बिना हम रह नहीं सकते तो हमें trees को जो हमें trees से ही मिलती हैं तो हमें trees को काटना पढ़ता है कि जितने trees हम काट रहे हैं उसी ज़्यादा trees हमें plant करने चाहिए लगाने चाहिए ताकि हम अपने environment को कैसा रख सकें अच्छा रख सकें clean रख सकें next हम देखे paper is made from trees we should not waste paper क्योंकि हमें पता है कि हमारे paper जो है वो trees से बनते हैं तो हमें paper को पिल्कुल useless waste नहीं करना चाहिए जितने की हमें जरूरत है हमें उसको वहीं use करना चाहिए and do not take and do not take print out unnecessarily और हमें बिना अगर हमें कोई जरूरत नहीं है unnecessarily हमें जो print out है वो नहीं निकालने चाहिए इसा नहीं है कि कुछ भी हमें जरूरत नहीं है और हम print out जो है वो निकाले जा रहे हैं तो हमें paper जो है वो विल्कुल भी waste नहीं करने चाहिए in villages people use wood as fuel to make food गाओं में आपने देखा होगा खाना बनाने के लिए ज्यादा तर जो है वो आप देखते हैं कि अंगीठी या फिर चूला जो है वो यूज किया जाता है यानि कि ज्यादा हम लोग लकडियां जो है जला करके और उस पर हम खाना जो है पकाते हैं तो हम क्या कर सकते हैं they should use other form of fuel such as liquefied petroleum gas यानि कि LPG या फिर गोबर gas या फिर हम गोबर gas जो है वो यूज कर सकते हैं यानि कि हम जो fuel के लिए हम लकडियों की जगह पर हम LPG gas का यूज कर सकते हैं जिससे कि हम अपने plants को ज्यादा ना waste करें तो यह था हमारा chapter your chapter is finished इसके साथ ही आपका science का syllabus भी complete हो गया है अब आपको करना क्या है आपको अच्छे से इस chapter को read करना है और यहाँ पर आपको causes लिखने हैं सभी type के pollutions के उसके क्या-क्या effects होते हैं और कैसे हम उसको shot out कर सकते हैं कौन-कौन से ways हैं जिससे हम उसको कम कर सकते हैं वो आपको अलग से detail में पूरा लिखना है तो next class में हम लोग करेंगे question answers of this chapter till then, bye